Hello students, welcome to Competition Express. तो छात्रों, आज हम लोग बात करने वाले हैं टाइप सेवन की। टाइप सेवन का नाम है based on reverse of both and both first half and second half. तो जैसा कि आपको मालूम है, अंग्रेजी वर्णमाला में कुल 26 लेटर्स होते हैं। उनको यदि हम आधा आधा बांटें तो दो हाफ में बांट सकते हैं, फर्स्ट हाफ और सेकेंड हाफ। फर्स्ट हाफ जो होता है ए से लेकर एम तक होता है और सेकेंड हाफ जो होता है वो एन से लेकर जेड तक होता है। ये जो हमारा टाइप है वो है बेस्ड ऑन रिवर्स। रिवर्स मतलब ये जो आप फर्स्ट हाफ देख रहे हैं उस फर्स्ट हाफ को उल्टा करके लिखने पे, यानी पहले ए न लिख कर हम एम लिखेंगे, एम यहाँ चला जाएगा, एल यहाँ चला जाएगा, के यहाँ आ जाएगा। उसी तरह से सेकेंड हाफ को भी उल्टा करके लिख सकते हैं। तो ये जो टाइप है ये इसी पे आधारित है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि और क्या-क्या बातें इस पे हमें जाननी चाहिए। तो यहाँ मैंने आपको जो है दोनों, दोनों हाफ को उल्टा करके लिख दिया है। जब इन दोनों हाफ को उल्टा करके लिखते हैं तो एक बात आप गौर कर सकते हैं। क्या गौर कर सकते हैं, जैसे यहाँ देखिए आप, इसमें देखिए यहाँ जी और टी को देखिए, ये न, जब हमने उल्टा नहीं किया था तो जी जो है फर्स्ट हाफ में लेफ्ट साइड से सातवां और राइट साइड, राइट साइड मतलब जेड की तरफ से अगर चले तो बीसवां था। वहीं अगर हम बात करें टी की, तो टी जो है लेफ्ट साइड से यानी ए से लेकर अगर हम टी तक चले तो ये बीसवें पोजीशन पर था और राइट साइड से अगर चले तो ये सातवें पोजीशन पे था। अब ये बात आपको ध्यान में है। चलिए अब देखिए क्या होता है यहाँ पे। अगर हम फर्स्ट हाफ और सेकेंड हाफ दोनों को उलट देते हैं तो एक बात यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या कि उलटने के बावजूद ये जी और टी जो है उसका पोजीशन नहीं बदला है। जरा गौर से देखिए, ये अब भी लेफ्ट साइड से सातवां है और राइट साइड से ये अब भी बीसवें पोजीशन पर है। वही अगर हम बात करें टी की, तो ये अब भी लेफ्ट साइड से बीसवें पोजीशन पे है और राइट साइड से सातवें पोजीशन पे है। तो ये बात ध्यान रखना है। इसका यूज हम लोग क्वेश्चन बनाने में करेंगे, कैसे करेंगे वो आगे देखेंगे, ये बात ध्यान रखिएगा। दूसरी बात, जब हम प्रथम अर्धांश को उलट देते हैं तो देखिएगा ये जो लेफ्ट वाला लेटर था, जो एफ पहले यहाँ हुआ करता था, अब उठकर यहाँ चला आया है, और यहाँ जो राइट में यहाँ एच होता था वो एच उठकर पीछे चला आया है। यानी इसके आगे वाला पीछे चला जाएगा और इसके पीछे वाला आगे चला जाता है, लेकिन ये जस का तस रहता है। वही स-, वही जो है टी के साथ भी होता है। टी के पीछे इतने सारे लेटर्स होते हैं जो कि इधर चले जाते हैं, और टी के आगे ये लेटर्स थे तो ये इधर आ जाते हैं, यानी लेफ्ट का राइट, राइट का लेफ्ट हो जाता है। बस यही आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है कि यदि दोनों अर्धांशों को उलट कर लिख दिया जाए तो अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं छोर से नौवां अक्षर क्या होगा।
अब एक बात मैं आपको बता दूं, जब भी क्वेश्चन बनाने चलिए तो सबसे पहले ये पता कीजिए कि आप किस हाफ में हैं, फर्स्ट हाफ में हैं कि सेकेंड हाफ में है। अगर आप फर्स्ट हाफ में हैं तो आपको एक रूल फॉलो करना होगा। रूल क्या होगा? Left plus right equal to fourteen. अगर फर्स्ट हाफ में क्वेश्चन पूछेगा लेफ्ट से तो उसको आपको कन्वर्ट करना होगा इस फार्मूला से राइट में। और यदि आपको क्वेश्चन पूछ दिया फर्स्ट हाफ में ही है और क्वेश्चन पूछ दिया राइट से, तब कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, बड़ी आसानी से आंसर निकाला जा सकता है। मैं सब बताऊंगा। अगर आप सेकेंड हाफ में चले आए हैं और क्वेश्चन अगर लेफ्ट से पूछ दिया है तो सबसे पहले उस लेफ्ट वाले रैंक को कन्वर्ट करना है राइट वाले रैंक में और फिर उसमें तेरह जोड़ेंगे तो आपका आंसर निकल जाएगा। ये सब मैं डिटेल से बताऊंगा। और यदि इसमें राइट से क्वेश्चन दे दिया है, अगर आप सेकेंड हाफ में हैं और क्वेश्चन राइट से पूछा है तो कुछ नहीं करना है, उसमें सिंपली बस तेरह जोड़ देना है। यानी एक बात आपको हमेशा ध्यान रखना है, चाहे आप फर्स्ट हाफ में हो या सेकेंड हाफ में हो, अगर क्वेश्चन लेफ्ट से पूछा तो उसको हर हाल में राइट में कन्वर्ट करना है। इसमें सिर्फ कन्वर्ट करने पे ही आंसर आ जाएगा और इसमें कन्वर्ट करने के बाद आपको एक और काम करना है, तेरह जोड़ना होगा। अब ये क्यों करना है आगे समझ में आएगा। तो यह हमारे सामने यहाँ एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है? यदि दोनों अर्धांशों को उलट के लिख दिया जाए तो ठीक है, हमने दोनों को लिख दिया। तो अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं छोर से नौवां अक्षर कौन सा होगा? बाएं छोर से नौवां अक्षर। तो आपके पास पहले ये पता कीजिए कि हम जो है किस अर्धांश में रह जा रहे हैं उलट के लिखने के बावजूद। तो देखिए यहाँ पूछा लेफ्ट से नौवां, नौ जो होता है वो तेरह से छोटा होता है, यानी कहीं ना कहीं अगर हम बाएं साइड से चले नौवां अक्षर ढूंढने तो हम प्रथम अर्धांश में ही रह जाएंगे, क्योंकि प्रथम अर्धांश में टोटल तेरह अक्षर होते हैं। तो पहले तो ये पता करना है किस अर्धांश में, तो ये पता हो गया कि अच्छा हम प्रथम अर्धांश में। फिर मैंने बोला जैसे ही पता चल गया कि प्रथम अर्धांश में है तो लेफ्ट वाले रैंक को कन्वर्ट कर लेना है राइट वाले रैंक में। अब कैसे कन्वर्ट होगा? तो देखिए राइट वाले रैंक में क्यों कन्वर्ट कैसे करेंगे, तो आपको बस ये सोचना है कि नौ में हम ऐसा क्या जोड़े कि ये चौदह बन जाए। यहाँ यही फॉर्मूला चलेगा, यहाँ चौदह वाला फॉर्मूला चलेगा। तो नौ में यदि हम पाँच जोड़ेंगे तो चौदह बन जाएगा, यानी जो अक्षर प्रथम अर्धांश में, प्रथम अर्धांश को उलटने के बाद लेफ्ट से नौवें पोजीशन पर होगा, वही अक्षर उसमें राइट से पाँचवें पोजीशन पर होगा। अब यहाँ एक बात ये ध्यान दीजिए, लेफ्ट से अगर हम चले तो एम पहला होता है, जबकि एम का एक्चुअल पोजीशन नंबर आपने याद किया है तेरह होता है। तो यहाँ तो एकदम अजीब है। अच्छा, एल का होता है बारह, जबकि यहाँ देख रहे हैं दो है लेफ्ट से। के का होता है ग्यारह, यहाँ तीन है, यानी कहीं ना कहीं कुछ तो गड़बड़ है। तो क्या करना होगा, लेफ्ट से चलने में फ़ायदा नहीं है, हमें राइट से चलने में फ़ायदा नज़र आ रहा है। क्यों?
राइट से पहला अक्षर ए है, दूसरा अक्षर बी है, तीसरा अक्षर सी है, और देखा जाए तो ए का पोजीशन नंबर भी एक होता है, बी का दो होता है, सी का तीन होता है, डी का चार होता है। यानी कहने का मतलब अगर हम प्रथम अर्धांश को उलट दे तो राइट से जो रैंक होता है वो कहीं ना कहीं सीधे सीधे एक्चुअल नंबर की ओर इशारा करता है। इसलिए हमने यहाँ लेफ्ट को कन्वर्ट किया राइट वाले रैंक में। अब हम राइट से पांचवा चलेंगे तो क्या आएगा, ई आएगा। और एक्चुअली में देखा जाए तो ई का पोजीशन नंबर कितना होता है, पाँच होता है। तो ये सो सारा तिगरम जो हम लोग ये सब कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, ये ईजोटी वाला फॉर्मूला जो मैंने आपसे याद करवाया था, सबका पोजीशन नंबर याद करवाया था, इसके लिए मैंने आपको सिर्फ बोला था शुरू में ही कि आप केवल लेफ्ट से लेकर राइट तक, यानी ए से लेकर जेड तक का सीधा बिना उल्टे हुए ए से लेकर जेड तक का पोजीशन नंबर याद कर लेना है, बस सिर्फ लेफ्ट से, बाकी सब मैं संभाल दूंगा टेक्निक के माध्यम से। इसलिए यह टेक्निक यहाँ लगाया जा रहा है, समझ गए। तो एक तरीका तो यह है कि लेफ्ट वाले रैंक को राइट में कन्वर्ट करेंगे, वो राइट वाला रैंक जो आएगा वो सीधे सीधे जितना नंबर होगा उसके अनुसार लेटर नंबर निकाल देंगे। तो यहाँ आंसर आया ई। दूसरा तरीका है, अगर आपको ये इसमें दिक्कत हो रहा है तो बड़े आराम से फटाफट ये लिख लीजिए उल्टा करके, और उसके बाद गिन लीजिए कि लेफ्ट साइड से नौवां अक्षर कौन है, ई है। एक तरीका ये है, लेकिन एग्जाम में उतना तो समय होता है नहीं। एक और तरीका है, ये पूरा लिखने की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। कैसे, तो मैंने अभी थोड़ा देर पहले बोला कि कुछ भी हो जाए जी का पोजीशन नहीं बदलता है, और जी जो है वो बाएं छोर से सातवां होता है। अच्छा, जी बाएं छोर से सातवां है तब तो कोई बात ही नहीं है। जी बाएं छोर से सातवां है, हमें निकालना है बाएं छोर से नौवां, तो आठवां क्या हो जाएगा, आठवां एच नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि हमने उलट दिया है, पीछे वाला आगे चला जाता है और आगे वाला पीछे चला जाता है। यानी कहीं ना कहीं इसके पीछे जो छठा पोजीशन पे एफ था वो यहाँ अब आठवां बन जाएगा, जो ई रहा होगा वो अब नौवां बन जाएगा। इस तरह से भी आप निकाल सकते हो। एग्जाम में ये पूरा लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ जी से जी को आधार बनाइए, जी को आप पोजीशन आपको पता है, सब पता हो जाएगा। ये रहा पहले क्वेश्चन में थोड़ा ज़्यादा समय इसलिए लगाए क्योंकि सारी कंसेप्ट समझ में आनी चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि यदि दोनों अर्धांशों को उलटकर लिख दिया जाए तो अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से नौवां अक्षर कौन सा होगा। अब देखिए दाएं से नौवां बोला, आप एक बात जान रहे हैं कुल 26 लेटर्स होता है। 26 लेटर में अगर राइट साइड से आप नौवां निकालने जाइएगा तो नौ तो जो है वो तेरह से छोटा होता है, और मैंने बोला कि जब भी संख्या तेरह से छोटा हो जाए मतलब समझिए कि आप फर्स्ट या सेकेंड हाफ में रह जाएंगे। फर्स्ट हाफ में कैसे पता चलेगा, लेफ्ट से अगर रैंक दिया है और वो रैंक तेरह से छोटा है तो मतलब आप फर्स्ट हाफ में है, और यदि राइट से रैंक दिया है और, और ये वो नंबर वो रैंक जैसे कि यहाँ नौ तेरह से छोटा हो, इसका मतलब आप सेकेंड हाफ में रह जाएंगे। देखिए ना, आप अगर इधर में नौवां अक्षर निकालने जाएंगे तो आप सेकेंड हाफ में रह जाएंगे।
ये खाली ढूंढ लेना है, खाली यही पता करना है कि मैं किस हाफ में हूँ। तो यहाँ पता चला गया कि हम लोग सेकेंड हाफ में हैं। सेकेंड हाफ में है, कोई बात नहीं। किधर से रैंक दिया, राइट से दिया। मैंने बोला था जैसे ही राइट से रैंक देगा उस रैंक को एक्चुअल रैंक में कन्वर्ट करने के लिए आपको बस तेरह जोड़ने की आवश्यकता है। तो हमने यहाँ नौ में जैसे ही तेरह जोड़ेंगे वो बन जाएगा बाईस, और बाईस होता है किसका, भी का। यही हमारा आंसर होगा। अब देखिए, अब इसको कंसेप्ट से समझते हैं, आखिर ऐसा क्यों हुआ, ऐसा हमने क्यों किया। देखिए, अगर द्वितीय अर्धांश को गौर से देखें तो द्वितीय अर्धांश को सिर्फ द्वितीय अर्धांश नहीं लिखा है, बल्कि इसको उलट कर लिखा गया है। जो एन यहाँ होना चाहिए था वो हमने यहाँ लिखा है, और जो जेड यहाँ होना चाहिए था वो अब यहाँ आ गया है। तो उलटने के कारण हुआ क्या है कि इसका पोजीशन नंबर बदल गया है। अब देखिए, राइट से पहला लेटर है एन और एक्चुअल नंबर इसका कितना होता है, चौदह होता है। राइट से दूसरा लेटर है कौन, ओ, और एक्चुअल में कितना होता है इसका, पंद्रह होता है। जरा गौर से देखिए, राइट से है दूसरा और एक्चुअल में होता है पंद्रह, अंतर कितना का है, तेरह का है कि नहीं। अच्छा देखिए, एन को देखिए, ये राइट से है पहला और एक्चुअल में कितना होता है, चौदह, अंतर कितना का है, तेरह का है। और ये उसी तरह से अगर आप गौर करेंगे, अगर टी पे गौर करेंगे तो टी का होता है राइट से सातवां है और एक्चुअल में होता है इसका पोजीशन नंबर बीस, ये आपको याद है। तो सात को बीस बनाने के लिए तेरह जोड़ना होगा, यानी इससे निष्कर्ष ये निकला कि यदि आप द्वितीय अर्धांश में हो और चूंकि द्वितीय अर्धांश को उलट दिया गया हो तो बस कुछ नहीं करना है, जिस भी लेटर का रैंक राइट से दिया है उसमें अगर हम तेरह जोड़ देते हैं तो हमें एक्चुअल रैंक प्राप्त होता है जो हमें याद है। यही वही काम हमने यहाँ किया, राइट से नौवां बोला, बस उसमें तेरह जोड़ के उसको बाईस बनाया, और बाईस किसका होता है, बी का होता है। और आप देख लीजिए राइट से नौवां पोजीशन पे कौन है, बी है। एक तो ये हो गया, एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका अगर मान लेते हैं ये आपको समझ में नहीं आ रहा है तो एक और तरीका मैंने बोला था, द्वितीय अर्धांश में यदि हम रह जाए तो टी का पोजीशन नहीं बदलता है, तो टी होगा राइट साइड से सातवां और लेफ्ट साइड से बीसवां। टी का हमें पता करना है राइट साइड से नौवां अक्षर, तो टी जो होता है वो जो होता है वो सातवां होता है राइट साइड से, हमें पता करना है नौवां अक्षर राइट साइड से, कोई बात नहीं। अच्छा, चूँकि हमने इसको उलट दिया है द्वितीय अर्धांश को, तो जो यू इधर होना चाहिए था वो यू इधर हो जाएगा, यानी राइट साइड से आठवां अक्षर यू हो जाएगा, यू के बाद होता है भी, तो भी हो जाएगा, इसलिए राइट साइड से नौवां कौन हो जाएगा, भी हो जाएगा। तो एक ये भी तरीका है बनाने का, ठीक है। अगर समझ में नहीं आता है एक बार में तो वीडियो को बार बार जो है आप देख सकते हैं। क्लास में क्या होता है, पढ़ाने पे आदमी जो है, कोई टीचर जो है पढ़ा के निकल जाता है, लेकिन वीडियो में क्या है आप उसको बार बार जो है रिपीट करके देख सकते हैं और समझ सकते हैं।
चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा कि यदि दोनों अर्धांशों को उलटकर लिख दिया जाए तो अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं छोर से पंद्रहवा अक्षर बताइए। अब सबसे पहले आपको डिसाइड ये करना है कि किधर से क्या बोला। बोला बाएं छोर से पंद्रहवा, अच्छा बाएं से बोला, अब बोला पंद्रह। अच्छा पंद्रह तेरह से छोटा होता है कि बड़ा होता है? तो पंद्रह जो है तेरह से बड़ा होता है। मैंने आपको बोला था कि लेफ्ट से बोले और यदि तेरह से बड़ा हो जाए संख्या तो कहीं ना कहीं जो है आप फर्स्ट हाफ को क्रॉस करते हुए सीधे सेकेंड हाफ में घुस रहे हैं। तो बाएं से पंद्रहवा अक्षर कहीं ना कहीं सेकेंड हाफ में होगा। सेकेंड हाफ में जैसे ही आ गए, अब सेकेंड हाफ का रूल चलेगा। क्या रूल चलेगा? अगर बाएं से रैंक दिया है तो उसको पहले राइट में कन्वर्ट करेंगे। राइट में कन्वर्ट करने के बाद उसमें तेरह जोड़ेंगे, हमारा एक्चुअल नंबर निकल जाएगा, वही हमारा आंसर होगा। तो लेफ्ट से पंद्रहवा बोला है, हम इसको कन्वर्ट करेंगे राइट में। अब यहाँ चूँकि फर्स्ट हाफ में लेफ्ट को राइट में बदलने के लिए चौदह वाला फार्मूला लगाते थे, यहाँ चौदह वाला फार्मूला नहीं लगेगा, यहाँ सत्ताईस वाला फार्मूला लगेगा। यही बात आपको याद रखना हमेशा। आप शुरू से देखते आ रहे हैं, फर्स्ट हाफ में लेफ्ट वाले रैंक को राइट में बदलने के लिए हम लोग हमेशा चौदह वाला फार्मूला लगा रहे थे, और जैसे ही सेकेंड हाफ में आ रहे थे हम लोग सत्ताईस वाला फार्मूला लगा रहे थे। तो ये बात ध्यान रखना है। तो यहाँ हमें बस ये सोचना है कि लेफ्ट से पंद्रह, पंद्रह में ऐसा क्या जोड़े कि वो सत्ताईस बन जाए। तो पंद्रह में यदि आप बारह जोड़ोगे तो वो सत्ताईस बन जाएगा। तो कहीं ना कहीं जो लेटर लेफ्ट से पंद्रहवा है वो लेटर राइट से बारहवा होगा। यानी हमें अब पता चल गया राइट से बारहवा अक्षर। और अब ये एक्चुअल नंबर नहीं है, अब इसमें बस अब तेरह जोड़ने की देरी है। जैसे ही आप बारह में तेरह जोड़ोगे तो वैसे ही जो है आपको आ जाएगा क्या, पच्चीस। यानी कहीं ना कहीं पच्चीस किसका होता है, ये वाई का होता है। ये जोटी वाला फार्मूला में भी है। तो आंसर हो जाएगा वाई। तो हमने क्या किया, लेफ्ट वाले रैंक को राइट में कन्वर्ट किया। राइट में कन्वर्ट करने के बाद राइट से जो रैंक आया फिर उसको एक्चुअल रैंक में कन्वर्ट करने के लिए उसमें तेरह जोड़ा, तेरह जोड़ने के बाद हमारा आंसर आ गया। अगर आपको ये समझ में नहीं आया तो एक और तरीका है। एक तो ये तरीका है कि आप ये लिख के बनाएं। दूसरा बात है लिखने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको पता है टी जो होता है ये टी लेफ्ट साइड से बीसवें पोजीशन पे होता है और राइट साइड से सातवें पोजीशन पे होता है। तो आपको लेफ्ट से पंद्रहवा मालूम करना है, कोई बात नहीं। टी टी के बारे में हमें मालूम है, टी जो होता है ये बीसवा है लेफ्ट साइड से, तो इसका मतलब उन्नीसवा कौन होगा, तो यू होगा। मैंने बोला था आगे वाला पीछे चला जाता है, फिर ये भी डब्लू, आप ऐसे करके भी लिख सकते हो। एक तो ये हो गया। दूसरा तरीका एक और हो सकता है कि ए से लेकर एम तक तेरह अक्षर होते हैं, ठीक है। तो ए उलटने, उलट के लिखने के बाद ए तो हो जाएगा तेरहवा पोजीशन पे हो जाएगा, चौदहवा पोजीशन पे जो एन आना चाहिए, लेकिन उसकी जगह क्या आएगा, जेड आएगा। पंद्रहवा पोजीशन पे वाई आएगा। इस तरह से भी आप सोच सकते हो। लेकिन एग्जाम में जब बहुत ज़्यादा जटिल क्वेश्चन होगा या कहीं इस साइड में बीच में कहीं देगा तो ये मेथड बहुत ही बेहतर मेथड है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है कि यदि दोनों अर्धांशों को उलट कर लिख दिया जाए तो बाएँ छोर से पाँचवें अक्षर के दाएँ। अब देखिए, पहले सीधे सीधे बाएँ से दाएँ से दे रहा था, अब थोड़ा घुमा के देगा। मैंने बोला था कि इसको कैसे कन्वर्ट किया जाता है आपको आ जाना चाहिए, सारा फॉर्मूला मैं बता चुका हूँ। तो बाएँ छोर से पाँचवें अक्षर के दाएँ बारहवा, पहले इसको कन्वर्ट करेंगे। इसके लिए फॉर्मूला लगाते हैं, लेफ्ट राइट जुड़ता है तो पाँच और बारह जुड़ के क्या हो जाएगा सत्रह, यानी फाइनली कह रहा है, फाइनली बाएँ से सत्रहवा निकालना है। सत्रह आ गया, सत्रह तेरह से बड़ा होता है, यानी हम लोग घुस गए सेकेंड हाफ में। सेकेंड हाफ में जैसे घुसेंगे इसका नियम लगेगा, लेकिन देखेंगे कि लेफ्ट से रैंक दिया है कि राइट से। राइट से अगर दिया रहता तो केवल तेरह जोड़ देते, आंसर आ जाता, लेकिन यहाँ लेफ्ट से रैंक है तो पहले इसको कन्वर्ट करेंगे राइट वाले रैंक में। राइट वाले रैंक में कन्वर्ट करने के लिए ये फॉर्मूला लगाएंगे, left plus right equal to होता है सत्ताईस। लेफ्ट से सत्रहवा है और उसमें हम ऐसा क्या जोड़े कि वो बन जाए सत्ताईस। तो सत्रह में अगर हम दस जोड़ते हैं तो वो बन जाता है सत्ताईस, यानी निकल गया। वाट की जगह आ गया क्या दस, यानी जो अक्षर लेफ्ट से सत्रहवा है वो अक्षर राइट से दसवां होगा। ये हमारा आंसर नहीं हुआ, अभी भी इसमें काम करना बाकी है। क्या ये हमारा राइट से रैंक तो आया लेकिन एक्चुअल रैंक नहीं आया, तो हम इसमें क्या करेंगे, इसमें तेरह जोड़ेंगे। तो देखिए अगर जैसे ही दस में हम तेरह जोड़ेंगे हो जाएगा तेईस, और तेईस किसका होता है, डब्लू का होता है, ये आपको याद होना चाहिए। तो इससे हमारा आंसर क्या निकल के आया, यानी कि लेफ्ट से सत्रहवा अक्षर हो जाएगा तेईस, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा डब्लू। एक और तरीका है, दूसरा तरीका क्या है, हम लोग जानते हैं लेफ्ट से बीसवा होता है टी। अच्छा टी के बाद यहाँ यू नहीं आएगा, बल्कि यू टी के पहले वाला अक्षर एस इधर चला जाए क्योंकि हमने उलट के लिखा है, तो इक्कीसवां हो जाएगा एस। अच्छा उसके बाद जो उस एस के भी पहले आर होता है तो बाईसवां हो जाएगा आर. उसके भी जो है पहले जो होता है हमारा आ, क्या बोलते हैं, लेफ्ट से सत्रहवा पूछ रहा है ना, सॉरी लेफ्ट से सत्रहवा पूछ रहा है, यहाँ पे आ, वो नहीं निकालेंगे, पीछे आएंगे पीछे। तो बीस होता है, टी होता है बीसवा लेफ्ट से उन्नीसवा हो जाएगा यू. इसी तरह से करते करते पीछे आएंगे, अठारहवा हो जाएगा भी और सत्रहवा हो जाएगा डब्लू, सॉरी इधर आएंगे। तो इस तरह से हम लोग निकाल सकते हैं। तो आप इसको भी आधार बन, बनाकर निकाल सकते हो, या ये मेथड भी बहुत ही अच्छा मेथड है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारे पास, यदि दोनों अर्धांशों को उलट कर लिख दिया जाए तो अंग्रेजी वर्णमाला में दाएँ छोर से उन्नीसवां अक्षर कौन सा होगा? बस कुछ नहीं करना है, दाएँ छोर से उन्नीसवां बोला, कहीं ना कहीं उन्नीस जो है तेरह से बड़ा है, तेरह से बड़ा है मतलब कहीं ना कहीं हम एक अर्धांश से दूसरे अर्धांश में घुस जाएँगे। दाएँ से बोला, दाएँ से बोला मतलब हम एन से जेड तक आएँगे तो सिर्फ इसी में नहीं रह जाएँगे, क्योंकि एन से लेकर जेड तक तेरह ही अक्षर है, लेकिन हमें पूछ रहा है राइट से उन्नीसवा, यानी कहीं ना कहीं हम लोग फर्स्ट हाफ में घुस जाएँगे। और फर्स्ट हाफ में ये रैंक किधर से दिया, राइट से दिया। तो अब देखिए राइट साइड से उन्नीसवां अक्षर आपको बताना है। राइट में जो है ए से नहीं बताना है, ए से नहीं, एन से शुरू करते हुए उन्नीसवां पता करना है। तो यहाँ हम लोग क्या करेंगे, यहाँ कुछ नहीं करेंगे, यहाँ हम बस सिर्फ और सिर्फ जो ये राइट से रैंक दिया है उसमें से ये पीछे का तेरह अक्षर घटा देंगे। तो उन्नीस में से तेरह घटाएंगे तो फाइनली निकल के आएगा राइट से छठा, और छः किसका होता है, एफ का होता है। तो इस तरह से निकल जाएगा, तो राइट से छठा निकल जाएगा। हमने तेरह क्यों घटाया, क्योंकि हमें, हमें जो है ज़रा गौर से देखिए, अगर राइट से आप चलेंगे तो एन पहला, जेड तेरहवा, ए चौदहवा हो जाएगा। अब ज़रा गौर से देखिए, ए का एक्चुअल पोजीशन एक होता है, एक होता है, तो एक प्राप्त करने के लिए क्या करना पड़ेगा, चौदह में से तेरह घटाना पड़ेगा। उसी तरह बी का एक्चुअल पोजीशन दो होता है, दो प्राप्त करने के लिए, और इधर से राइट से देखें तो अभी ये पंद्रहवा है, तो पंद्रह में से अगर हम तेरह घटा देंगे तो दो हो जाएगा। इसलिए जो है याद रखिएगा, अगर राइट से चले और यदि हम फर्स्ट हाफ में घुस जाए तो हमें कुछ नहीं करना है, बस तेरह घटा देना है, आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि दोनों अर्धांशों को उलट कर लिख दिया जाए तो दाएँ छोर से नौवें अक्षर के बाएँ। तो मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, राइट लेफ्ट जुट के राइट देता है, यानी फाइनली इस बात का ये मतलब निकल के आया कि फाइनली आप बताइए कि राइट से सोलहवां अक्षर कौन होगा यदि दोनों अर्धांशों को उलट दिया जाए। कोई बात नहीं, हम दिमाग में ऐसा कल्पना कर लेंगे। राइट से सोलहवा बोला, राइट से सोलहवा कहने का मतलब हम सेकेंड हाफ को पार करके फर्स्ट हाफ में घुस जाएँगे। जैसे ही फर्स्ट हाफ में घुसे और किधर से अंतिम छोर से अगर घुसते हैं तो जो रैंक आएगा उसमें से बस तेरह घटा लेना है। सोलह में से तेरह जाएगा, क्या हो जाएगा, तीन, और तीन किसका होता है, सी का होता है। और देखिए अगर आप राइट से चलेंगे और सोलहवा अगर लेटर प्राप्त पता करना चाहेंगे तो ज़रा गौर से देखिए सोलहवा लेटर कौन है, सी है। तो इस तरह से भी आप देख सकते हो। आगे आते हैं, तो अभी इसमें इतना ही क्वेश्चन है। तो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही। इसके बाद एक टाइप और रह गया है और उसके बाद ये टॉपिक, ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। Thank you.